नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का खास ज्योतिष ज़रा हट के का Astro एक्सपेरिमेंट, ज्योतिषीय प्रयोग। मैं बार-बार प्रयोग शब्द लाता हूं, इसकी भी अपनी एक विशेष महत्व है, महत्वाकांक्षा भी है। प्रयोग वो होता है जिसमें हम एक ट्रायल करते हैं, ठीक उसी प्रकार जैसे साइंटिस्ट लोग करते हैं, वैज्ञानिक लोग करते हैं। और ज्योतिष भी एक विज्ञान ही है। विज्ञान का अर्थ अंग्रेजी नहीं होता है, विज्ञान का अर्थ होता है विशिष्ट ज्ञान है इति विज्ञान है, जो बहुत विशेष ज्ञान है, जो स्पेशल है, that's it. विज्ञान का मतलब लोग क्या लगाते हैं, अंग्रेजी से लगाते हैं ना, लगाते कि नहीं लगाते? आजकल के बच्चों को देखिए, साइंस कह देते हैं तो अलग हो जाता है, विज्ञान कह देते हैं तो अलग हो जाता है। जबरदस्ती की बात है। आप 100 लोगों को खड़ा करिए, उसमें से 4-6 वैज्ञानिक तो मिल जाएगा, लेकिन ज्योतिषी एक को नहीं मिलेगा। 1000 खड़ा करिए, ज्योतिषी एक को नहीं मिलेगा। हाँ, अब कोई लूट उद्देश्य से टीका और माला लटका कर, दाढ़ी बढ़ा करके, कुछ उद्देश्य क्या है, लूट, लूट उद्देश्य से, बिजनेस के उद्देश्य से कोई ज्योतिषी, ज्योतिषी, ज्योतिष सीख कर ज्योतिषी बन जाए तो उसे हम ज्योतिषी नहीं मानते हैं, क्योंकि भाव वहां पर लूट का है, भाव वहां पर लूट का है। जबकि वास्तविकता यह है कि ज्योतिष विज्ञान सिर्फ सूचना विज्ञान है और इसमें प्रयोग आपका व्यक्तिगत क्षमता है, व्यक्तिगत क्षमता है। आज हम काले तिल के चमत्कार के विषय में बताएंगे। kala til शनि और मंगल का कॉकटेल है, शनि और मंगल का संगम है, क्योंकि तिल के अंदर तेल प्रवृत्ति है और जहां तेल होता है वहां मंगल होता है और जहां काला होता है वहां शनि होता है। और मंगल शनि देव के घर में उच्च का होता है। बोलो मंगल भगवान की जय। लाल देह लाली लसै अरुधर लाल लंगूर, वज्र देह दानव दलन जय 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 कपिसूर। पवन तनय संकट हरन मंगल मूरत रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुरभूप।
रुद्रावतार बजरंगबली, मंगल पौरुष है, मंगल आपका सब कुछ है, क्योंकि मंगल की पहली राशि आपकी तन राशि है, आपके शरीर की राशि है। ज्योतिष की गूथ, गूथ देखिए कैसे कनेक्टेड है, गूथ देखिए। यहां हमारे इस कार्यक्रम में जब ज्योतिषी लोग बैठते हैं तो समझने लग जाते हैं कि यार वो कहाँ थे और ज्योतिष कहाँ है। हाँ, हम भी अभी वही है, मतलब था है नहीं है भैया इसका, तो इसका था है नहीं है ज्योतिष का। हमने अभी एक ऐसे ही पोस्ट पे एक बार लिखा था कि विश्व में जितने लोग हैं उतने प्रकार की सूत्र हैं ज्योतिष में। विश्व में, भारत में नहीं, विश्व में जितने लोग उतने प्रकार के सूत्र हैं। वही ग्रह अरबों अनंत फल देता है, अलग-अलग तरह का अनंत। तो काले तिल का प्रयोग हम आपको बताएंगे एक बड़े लाभ के स्वरूप में। प्रयोग हम बताएं, लेकिन उसके पहले बता दें कि परहेज दो, नो पत्थर in fingers and no non veg in pet. Non veg नहीं और पत्थर नहीं पहनना है। हाँ हाँ, वही पत्थर जिसे आप जेम स्टोन कहते हैं, जिसे आप राशि रत्न कहते हैं। अनपढ़ लोग राशि रतन कहते हैं, वो अनपढ़ होते हैं। शुद्ध शब्द है राशि, छोटी ई की मात्रा, और रत्न। अनपढ़ होते हैं, उनको गंवार भी कहा जा सकता है क्योंकि वो सीखना नहीं चाहते। तो उनके लिए ये अभद्र भाषा भी हम प्रयोग में ला सकते हैं कि अनपढ़ और गंवार लोग कहते हैं राशि रतन, बड़ी ई की मात्रा लगा देते हैं और रतन। सही ज्योतिषी की पहचान में भाषा और शैली का भी विशेष महत्व होता है, क्योंकि यही शब्द मंत्र बन जाते हैं। नाम नहीं लूंगा, एक बहुत हमारे साथ थे, न्यूमरोलॉजिस्ट बनते थे वैसे तो, इस पर भी मैं धज्जी उड़ाने वाला हूं बहुत जल्दी। टेलीविजन पे कार्यक्रम होता था और बहुत बड़े सेलिब्रिटी के पिता हैं वो।
मैं उनको कई बार आग्रह किया था कि मंत्र को मत छेड़ा करिए, लेकिन बोल देते थे ओम रा राहवे नमः, मतलब बोल ही नहीं पाते थे और मतलब हद है मेरे मना करने के बाद भी। ये मंत्रमय तो था जो कुंभकर्ण को छह महीना सुला दिया और छह महीना जगा दिया, निद्रा मांग बैठा था, मांगना कुछ और था। शब्द, शब्द ही ब्रह्म होता है। खैर, विषयांतर जा रहा है। मूल सिद्धांत समझिए। kala til एक लोहे के पात्र में रखना है। बड़ा लाभ है ये जो हम बताने जा रहे हैं। लाभ क्या है अभी बताएंगे हम, अभी बस प्रयोग लिख लीजिए आप। kala til एक लोहे के पात्र में रखना है, लोहे के बर्तन में। लोहे का बर्तन कोई बहुत बड़ा नहीं लेना है, कटोरी एक तो रख ही लीजिए आप, क्योंकि अक्सर मैं प्रयोग बताता रहता हूँ। इतनी छोटी सी कटोरी ले लीजिए, इतनी छोटी सी, उसमें तीन चुटकी काले तिल, ऐसे दाहिनी हथेली की ऐसे चुटकी बनाइए और तीन चुटकी काले तिल रख दीजिए और एक कपूर रख दीजिए। और जो भी नशा करता हो, जो भी नशा करता हो, एनी काइंड ऑफ नशा, नशा का अंग्रेजी नहीं पता है आप लोग लिख दीजिएगा नीचे। एक गाना भी चला था ना, यार मेरा जाने कौन सी नशा करता है, वफा करता है, भूल गया, <laughs> बहुत पॉपुलर हुआ था। उसके सिरहाने रख दीजिए रात भर के लिए। प्रातःकाल उसके उठने के बाद घर के बाहर बालकनी में, छत पे बाहर जला दीजिए और उसकी राख जो बचे उसे जो नशा करता है जिसके सिरहाने रखा था उसी के जल में डाल के उसी से स्नान करा दीजिए। मान लीजिए कि ये संभव नहीं लगता है स्नान करवाना, तो इसी से तिलक कर दीजिए उसके मस्तक पर। पूछे क्या है? कुछ नहीं, बस आशीर्वाद है। किसका आशीर्वाद है? मंगल का, शनिदेव का। चाहे सिगरेट का नशा हो, चाहे दारू का नशा हो, चाहे टैबलेट्स का नशा हो, चाहे इंजेक्शन का नशा हो, चाहे हो जो सूंघते हैं ऐसे चला कर के टीवी में दिखाते हैं। आजकल यहाँ बीड़ पीते हैं, हुक्का पीते हैं यूथ जो है बारहवीं के बाद जो जाते हैं बाप के पैसे से, इन सब के लिए यह प्रयोग रामबाण होगा। पहले भी हमने दारू के लिए प्रयोग बताया था कि बची हुई दारू को लोहे की कटोरी में रखकर, सिरहाने रखकर सुबह कपूर से जलाना है। इस प्रयोग से दस कदम आगे का प्रयोग है ये। कितने दिन करना है, कब करना है, करना तो रतिये में है क्योंकि सोएगा तो राती में ही वो। कितने दिन करना है, जब तक चाहे करें, जब तक लाभ ना हो जाए। कितने दिन में लाभ होगा ये आपकी किस्मत है। एक दिन में भी हो सकता है, एक साल में भी हो सकता है, हो सकता नहीं हो लाभ, लेकिन उन्नीस बीस दस बीस का असर तो आ ही जाएगा। दिन भर में दस बार नशा करता होगा तो पांच बार करेगा, छह बार करेगा, बस असर तो आएगा। कम होगा ज़्यादा होगा ये आपकी कुंडली के दशा अंतर्दशा पर निर्भर करेगा। ठीक है, बहुत आभार करते हैं। आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रखिए, हम अच्छे अच्छे नए नए प्रयोग आपके लिए हमेशा लेकर आते रहेंगे और मोहब्बत लुटाते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, ये जनसेवा होगा अगर आप इस कार्यक्रम को तबीयत से शेयर करते हैं, मतलब एक लाख शेयर हो जाए एक दिन में तो नथिंग बेटर देन this. Hindi भाषियों को आप भेजें और आप माताओं बहनों से अनुरोध है, हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि आपकी ही किसी बहन का घर बस जाएगा अगर उसके पति का नशा छूट जाएगा। हम भी भुक्तभोगी हैं, ये प्रयोग हम इसी तरह से लेकर आते हैं। हमारे भी खा, कुल खानदान में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं। मैं मदिरा का विरोध नहीं करता क्योंकि चौदह रत्नों में से एक रत्न निकला है मदिरा। मदिरा पीने से आपका भाग्य प्रभावित नहीं होता, आपकी सेहत प्रभावित होती है। लेकिन ये क्या मतलब है कि आप पी के नाली में गिर जाओ, बच्चे का फीस ना दो और दारू पियो, ये सब तो मतलब क्या कहा जाए। अति सर्वत्र वर्जयेत। आयुर्वेद में तो जो है, जो बीएमएस की पढ़ाई की होंगे उसको पता होगा कि अल्कोहल मदिरा को सबसे अधिक पीड़ा हारक बताया गया है। कोई ऐसा दवा नहीं है एलोपैथ का जिसमें अल्कोहल ना पड़ता हो। तो मात्रा मतलब ये बुरा किस संदर्भ में है उसे समझना अनिवार्य है। लोग क्या समझते हैं कि शराब पीने से भाग्य बदल जाता है, मतलब भाग्य बुरा हो जाता है। ऐसा कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कुछ एक लग्नों के लिए बुरा भी होता है। खैर, इस पर कभी और विस्तार से चर्चा करेंगे। आज शराब, सिगरेट आदि नशे को छुड़ाने की चर्चा है। छुड़ाना है, यह संकल्प लेना है और अपने स्वजनों को लेना है। जो पी रहा है वो तो विवश है, उसके ग्रह उसको उकसाते हैं पीने के लिए, ऐसा करने के लिए, लेकिन आपका कर्तव्य है, आपका दायित्व है, उससे लड़िए मत। लड़ना इलाज नहीं है।
उसका इलाज निकालना इलाज है। हमने निकाला है, इसे करिएगा और खूब शेयर करिए वीडियो को, औरों का प्यार मिले, आपका भी आशीर्वाद बना रहे सबके साथ। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। इंदौर, पुणे, मुम्बई, अहमदाबाद, उदयपुर, इन शहरों में हम आ रहे हैं। मिलने के लिए नंबर चल ही रहा है, संपर्क कर सकते हैं।